रक्षाबंधन पर मैंने बनाई थी यहाँ पर Milk cake, क्योंकि बाज़ार में ना बहुत भीड़ थी गाइस, इतनी ज़्यादा भीड़ थी मिठाई की दुकानों पर ना कि जाने में आपको ना आधा आधा एक एक घंटा लग रहा था। तो सोचा मैंने क्यों ना घर पर ही इसको बना लेती हूँ मैं Milk cake. बहुत ही आसान है और सिर्फ और सिर्फ दूध से बनकर तैयार हो जाती है, आपको कुछ भी बाज़ार से लाना नहीं पड़ेगा। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर दो लीटर फुल क्रीम दूध लिया था। पहले मैंने कढ़ाई में डाला पानी, दो लीटर दूध को मैंने इतना बॉईल किया, एक घंटे तक मैंने यहाँ पर इसको बॉईल किया। देखिए दूध कितना कम हो गया है। अब यहाँ पर आप डाल लेना है दो चम्मच लेमन जूस या फिर विनेगर, आपके पास जो भी हो वो डाल दे। मेरे पास यहाँ पर लेमन जूस नहीं था तो मैंने यहाँ पर विनेगर डाल दिया और दो चम्मच डालेगा, उससे ज़्यादा मत डालिएगा। और ये देखिए दूध जो है हल्का हल्का मतलब फट गया है, पूरे तरह फट गया है। इसको अब हमें हमें अच्छे से उठाना है, एकदम ये सूख ना जाता है इसका पानी भी। और देखिए कितना पानी कम हो गया है। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक छोटी कटोरी शक्कर, बट आपको एक साथ नहीं डालना है शक्कर, दो चम्मच डालना है, फिर इसको मिक्स करना है। फिर डालेंगे दो चम्मच, फिर इसको मिक्स करेंगे। इस तरह से यहाँ पर इसको डालना है गाइस। और देखिए कितना अच्छा कलर भी आएगा इसका। और इसको अच्छे से सुखाना है इसका। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ बिल्कुल घी, तो यहाँ पर मैं दो चम्मच के करीब यहाँ पर घी डालूंगी ताकि अच्छा टेस्ट भी आए इसका। दो चम्मच घी हम डालेंगे, फिर इसको मिक्स करते जाएंगे और फिर बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर आपको यहाँ पर काम करना है और लगातार चलाते हुए काम करना है, आपको छोड़ना नहीं है अब इसको। और ये देखिए फिर मैं यहाँ पर डालूंगी चीनी, तो आपको ऐसे मतलब क्वांटिटी मतलब थोड़ा थोड़ा करके डालना है शक्कर और इसको मिक्स करते जाएंगे और अच्छा गाढ़ा कर लेंगे इसको थोड़ा। और हम मैंने यहाँ पर दो चम्मच घी और डाल दिया। बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बनी थी दोस्तों ये वाली Milk cake, और बहुत ही अच्छी लगती है दोस्तों दूध, दूध की मिठाई है और अच्छी भी लगती है। और देखिए कलर धीरे धीरे इसका थोड़ा सा ब्राउनिश आ जाएगा और इसको यहाँ पर लगातार चलाना है। कुछ भी आपको इलायची पाउडर इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है गाइस। देखिए कैसा गाढ़ा हो रहा है ये Milk cake और बहुत अच्छा लगा था कि ढाई घंटे के बाद जो है हमारा Milk cake बन के तैयार हो रहा था। और इसको अच्छे से और करेंगे हम। उसके बाद मैंने यहाँ पर बटर पेपर में इसको डाल दिया है और इसको ऐसा लेवल में कर लेंगे ताकि एक जैसा हो जाएगा। और देखिए कितना सुंदर लग रहा है। घर की मिठाई की बात दोस्तों कुछ और ही होती, बाज़ार में तो पता नहीं कितनी पुरानी रखी रहती है मिठाई। और यहाँ पर देखिए मेरा Milk cake को मैंने यहाँ पर ऐसे सेट कर दिया है और इसको मैं ना अब ऐसे है ना बटर पेपर इसके ऊपर लगा दूँगी। और इसको है ना अब क्या करेंगे हम किसी भी टॉवल में इसको है ना सेट होने रख देंगे। पाँच से छः घंटे के लिए रखेंगे दोस्तों। उसके बाद इसको ना एक दो घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे ना तो ये बहुत अच्छे से जो है Milk cake सेट हो जाएगा, निकल जाएगा। और खाने में सभी को ये बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों।
और फिर मैंने इसको रख दिया था छः घंटे के लिए और फिर मैं यहाँ पर दो घंटे के लिए इसको फ्रिज में रखे और ये देखिए गाइस हमारा कितना अच्छा जो है Milk cake बनकर तैयार हो गया है। देखिए बिल्कुल दानेदार था ये और मैं इसको कट कर रही हूँ। और यदि आपको आज की मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो दोस्तों तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और अभी तक फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों फॉलो करना। देखिए यहाँ पर कितने सारे जो मेरे पीस कट गए हैं और मैंने यहाँ पर इसको डेकोरेट कर दिया। आ, कद्दू के बीज या खरबूजे के बीज, पता नहीं कौन से, हाँ कद्दू के बीज से मैंने इसको डेकोरेट कर दिया और देखिए कितने दानादार लग रहा है, बहुत ही अच्छा था। Milk cake का टेस्ट भी आ रहा था इसमें और कलाकंद का टेस्ट भी आ रहा था, दोनों का टेस्ट बहुत ही अच्छा था। और सिर्फ दूध से बनी हुई दोस्तों मिठाई और इसको मैंने फ्रिज में रखने के बाद टेस्ट किया, मतलब इतनी ज़बरदस्त मिठाई थी ना दोस्तों कि क्या बताऊँ, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगी मिठाई ये वाली। और यदि आपको आज की मिठाई अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों शेयर करना, फॉलो करना। और बहुत ही अच्छी मिठाई दोस्तों, दूध की मिठाई तो बहुत ही अच्छी लगती है दोस्तों। और वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।